वाले से ये खबर मिल लगी है कि आरोपी चंदन वर्मा ने अकेले ही इस पूरी बारदात को अंजाम दिया पुलिस की चंदन वर्मा से पूछताश में सामने आया कि चंदन वर्मा अकेले ही अपनी मोटर साइकल पर टीचर के घर गया था चंदन ने दर्वाजा खट-कटाया और फिर जब दर्वाजा खुला तो वो अंदर पहुचा और पिस्तॉल से फारिंग कर हत्याकान को अंजाम दिया मौके से पुलिस को खाली मैग्जीम और खोके बरामद हुए हैं चंदन वर्मा की वाटसब से हत्याकान का परदा फाश्वाज जिसमें लिखा हुआ था कि पाँच लोग मरेंगे इतना ही नहीं आशंका जताई जारी है कि पूरे परिवार के हत्या करने के बाद चंदन वर्मा का आत्म हत्या करने का भी प्लान था चंदन वर्मा राइबरेली का रहने वाला है चंदन वर्मा के किलाफ रितक सरकारी स्कूल के टीचर सुनिल कुमार की पत्नी पूनम भारती ने स्ट, स्ट और छेड़ खानी का मुकदमा भी दर्च करवाया था अमेठी में चार लोगों की हत्या से मचा हार कंप और अमेठी हत्याकान में बड़ा परदाफास हुआ है जिसने इस पूरे हत्याकान को रचा वो खुद अपने आपको मौत के घाट उतारने की पूरी पानी कर रहा था वाट्सेप चाट के जरिये पूरे मामले का खुदासा हो चुका है बड़ी खबर आपको इस वक्त की बता रहा है यूपी के उत्तर प्रदेश के अमेठी से बड़ी खबर एक फायार ने पूरी दलित परिवार की जो लीला रची गई थी उन सब को कही न कही समाप करते में नजारेगे आया है पूरे दलित परिवार को एक फायार ने एक तरह से खत्म कर दिया दलित परिवार एक पूरा खत्मे चार लोगों की मौत से हरकाम मचा हुआ है पूरे इलाके में आप देखिए शांत पुलिस जापता तैनाथ है आरोपी पर शिकंजा कसा गया है घटना वाली जगा से 9 खाली कार्टूज बरावद हुए है तीन तज़्वीरे समय हम आपको दिखा रहे है एक जो आकरी की तज़्वीर टीसी तज़्विर आपको दिख रही है मामले में क्या क्या हुआ वो आपको ग्राफिक से जरीय बता रहे हैं पहले तज़वीर देखिए कि सूल सा इनला का एंबिलेंच के जरीये वहाँ पर जब कान घटा था तो वहाँ पर क्या कुछ हुआ था वो दिखा रहा है दूसी तजवीर आप देखिए कि पूरे इनाके में सननाटा इतना से कही ना कही क्योंकि पहले घर में जो दलित परिवार था वहाँ पर वारदात वाली जगा वारदात वाले घर में वहाँ पर सील कर दिया गया है उसको दूसी तजवीर भी आप देख रहे हैं सील के वे वे पूरे मकान को जहां एक पूरा परिवार एक F.I.R. धर्ज होने के बाद से क्या उसके साथ हुआ ये पूरी तज़्वीर आपके सामने है और हिबॉक्स निवेश गोटाला मामले में दिल्ली पुलीस एक्शन में है दिल्ली पुलीस की स्पेशल सेल की I.F.S.O. यूनिट ने हिबॉक्स निवेश गोटाले के मुख्य रोपी को गिरफतार कर लिया दरसल स्पेशल सेल ने रोपी के चार बैंक खातों में मौझूद 18 करोर रुपए भी सीज किये है पुलीस को मिनी शिकायत के मुदाविक हिबॉक्स आपके लिए आरोपी निवेश को को गारंटी रिटर्न देने का लालस देता था अब तक की जाच में लगबग 500 करोर रुपए की दोकादड़ी सामने आई और इस मामले में दिल्ले पुलिस ने आपको प्रमोट करने वाले सोशल मीडिया इंफ्लूएंसर्स या फिर यू कहें कि यूट्यूबर्स को नोटिस जारी कर पूछताज के लिए बुलाया है जिसमें कॉमेडियन भारती सिंग और यूट्यूबर एल्विश यादव का भी नाम शामल है पुलिस इस मामले में यूट्यूबर अभिशेक मलहान लक्षय चौधरी और पूरग जाको भी नोटिस जारी किया है तो हिबॉक्स का किस तरह जाल निकर सामने आए निवेश गोटाले के इसमें बड़ा एक्शन लिया गया है तमाम कॉमेडियन और यूट्यूबर इंफ्लूएंसर्स के उपर भी शिकंजा कसा हुआ है पांसो करोड का पूरा मामला हिबॉक्स आप के जरीये निकल कर सामने आया लोगों के निवेश के लिए प्रेरित किया गया एक से पांस फीसी दीता का रिटर्न का लालस दिया गया हिबॉक्स का जाल पांसो करोड का ये पूरा गोल्माल है एक मुबाल अप्लिकेशन है ये हिबॉक्स आप के माध्यम से लोगों को निवेश के लिए प्रेरित किया जाता है निवेश को एक से पांच फीसी दी तक हर दिन विटर्न का लालस दिया जाता है और इसी लालश में आकर लोग कही न कही निवेश कर देते हैं लोगों को वहकाने के लिए ये पूरा जो रिटर्निंग पॉलिसी है वो रची गई है इन्फूएंसर्स यूटूबर्स की मदद से यानि कि इसका जो प्रमोशन है एक तरह से जो एड है वो इसका एड इन्फूएंसर्स और यूटूबर्स करते हैं और कही न कहीं अगर कोई जिसके ऊपर आपको विश्वास होता है अगर वो ऐसे लोग किसी चीज का प्रमोशन या एड चलाते हैं तो आम जो जनताव होती है उनकी बातों पे आ जाती है और इसलिए एक से पांच प्रसितर जो रिटर्न देने की बात आई है इंफ्लूएंसर्स, यूट्यूबर्स की मदद से जो एड कराए गया है इसमें तमाम लोग फस गया है इस बज और फोन पे के जरिये भुक्तान इसमें लोगों से कराया जाता है तो हिबाक्स का कैसे पूरा जौल है और कैसे 500 करोन में कितने लोग फसे हुए हैं या आपको खबरों के जरिये पता चला है